Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं बहुत ही टेस्टी और फेमस राजस्थान की फेमस गट्टे की सब्जी लेके आई हूँ। जब भी घर में सब्जी ख़त्म हो गई हो या कुछ डिफरेंट सी सब्जी खाने का मन हो तो आप झटपट से इसे बना के तैयार कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनती है। सो, गट्टे की सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है बेसन थ्री फोर्थ कप। आप क्वांटिटी अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसमें हम थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करेंगे और यहाँ पर थोड़ा सा मैं हाफ़ टी स्पून कह रहा हूँ रेड चिली पाउडर ऐड कर रही हूँ। थोड़ा सा गरम मसाला हाफ़ टी स्पून और ये है कोरिएंडर पाउडर वन टीस्पून और टर्मरिक पाउडर हाफ़ टी स्पून। इन सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें मैं थोड़ा सा हींग डाल रही हूँ क्योंकि बेसन बहुत लोग डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं, थोड़ा सा हैवी होता है तो ये सबके लिए बहुत ही अच्छा है। और यहाँ पर मैंने लिया है वन टीस्पून के अराउंड अजवाइन, तो हाथों से इसको मैश कर लेंगे जिससे सारा फ्लेवर इसमें आ जाए और अजवाइन का फ्लेवर बेसन में बहुत अच्छा लगता है। सभी इंग्रेडिएंट को मिक्स कर दिया है। अभी हमने घी डाला है इसमें टू टेबल स्पून, इससे मोन लग जाएगा और बहुत ही सॉफ्ट गट्टे बन के रेडी होंगे। सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए आप, ये कितना अच्छे से मोन रेडी लग गया है। और इसमें मैंने पानी लिया है, ये ल्यूक वार्म वाटर है, तो थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे, एक साथ मत डालिएगा, अदरवाइज़ ये गीला हो जाएगा, फिर हमारे गट्टे नहीं बनेंगे। और ये देखिए मैंने एक सॉफ्ट सा डो इसका बनाकर रेडी किया है, हार्ड डो नहीं बनाएंगे, सॉफ्ट सा डो रेडी करेंगे जिससे हमारे सॉफ्ट गट्टे बने। ये देखिए ऐसी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। और अभी मैंने यहाँ पर अराउंड एक डेढ़ ग्लास पानी लिया है। इसको बिल्कुल बॉईल करेंगे, अच्छे से बॉईल होना चाहिए, तब तक हम गट्टे बनाकर रेडी करते हैं। दोनों हाथों में मैंने ऑयल लगा लिया है और इनको लंबा लंबा सा शेप दे देंगे। ऐसे गट्टों का शेप बनाकर हम रख लेते हैं, सारे रेडी कर लेंगे। ये सब्ज़ी बहुत टेस्टी लगती है, आप ज़रूर इसको एक बार ट्राई करिएगा। ये देखिए मैंने सारे बनाकर रेडी कर लिए हैं। तब तक हमारा पानी भी बॉईल हो जाएगा। अभी ये कर्ड लिया है मैंने, जितना मैंने बेसन लिया था मैंने कर्ड उतना ही लिया है, ये फ्रेश कर्ड है। इसमें हम अपने सारे मसाले जो हैं वो ऐड कर लेंगे। मैंने रेड चिली पाउडर डाला है one teaspoon, turmeric powder half teaspoon और ये है कोरिएंडर पाउडर टू टीस्पून। आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने गरम मसाला डाला है हाफ़ टी स्पून। थोड़ा सा सॉल्ट ऐड कर देंगे अपने टेस्ट के अनुसार। सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे इन मसालों को। ये देखिए अच्छा सा हमने मसाला रेडी कर लिया है।
और ये गट्टे जो देखिए खौल गया है पानी, इसको पानी कम गर्म में मत डालिएगा, अदरवाइज़ हमारे गट्टे फट जाएंगे और बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे। तो इनको हमें अच्छे से पकाना है क्योंकि ये बेसन है, बिल्कुल भी कच्चा नहीं रहना चाहिए, नहीं तो आपको नुकसान करेगा कच्चा बेसन। और ये पाँच से सात मिनट तक हम अच्छे से पकाएंगे। इनके पकने की निशानी होती है ये बबल्स देख रहे हैं आप, इन सब के ऊपर ये बबल्स दिखने लगेंगे, समझिए हमारे गट्टे पक चुके हैं अच्छे से। हमने पाँच से सात मिनट अच्छे से पकाया इनको गरम मीडियम फ्लेम पे। अभी हम इसकी ग्रेवी रेडी करते हैं। तो मैंने यहाँ पर थ्री टी टेबल स्पून के अराउंड ऑयल लिया है, कोई भी वेजिटेबल ऑयल ऐड कर सकते हो आप। इसको गर्म होने दीजिए और हम इसका यही पानी यूज़ करेंगे, इसको फेंकिएगा मत। सारे गट्टे कट कर लेते हैं। ये देखिए ग्रेवी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा या पतली गाढ़ी जैसी करना हो वो कर सकते हो। जीरा मैंने यहाँ पर लिया है वन टीस्पून। ये जैसे ही क्रैक्स होता है मैंने यहाँ पर कुछ गार्लिक और ग्रीन चिली कट करके रखा था, उसको ऐड कर देंगे। और ये देखिए थोड़ा सा इसको ब्राउन होने दी, वन ओनियन कट करके रखा था वो ऐड कर देंगे। मीडियम साइज़ ओनियन है। और हींग डालेंगे, हींग का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है बेसन की सब्ज़ी में, तो ये डालना मत भूलिएगा। और ये अभी जो हमने ग्रेवी तैयार की है ना दही वाली, वो सब बिल्कुल चलाते हुए, इसको कंटिन्यू चलाते हुए हमें डालना है, क्योंकि ये इसमें कर्ड है। अगर आप डाल के छोड़ देंगे तो ये जो कर्ड है वो फट जाएगा गर्म में। तो इसको कंटिन्यू चलाना है आपको मसाला पकने तक, जब तक कि ऑयल ऊपर ना दिखने लगे। और अभी हम सारे गट्टे जो हमने रेडी करके रखे थे वो डाल देंगे हम इसमें। ये गट्टे बहुत ही सॉफ्ट बने हैं क्योंकि हमने इस, इसको प्रॉपर मोन दिया है, अच्छे से घी डाल के अच्छे से बनाया है। और हम इसको तब तक बॉईल करेंगे बॉइलिंग ना आ जाए जब तक। थोड़ी सी कसूरी मेथी ली है मैंने, वो ऐड कर दूंगी मैं इसमें। आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है, कि रेस्टोरेंट स्टाइल वाला टेस्ट आ जाता है इसमें, बिल्कुल ट्रेडिशनल जैसे बनती है राजस्थान की गट्टे की सब्जी। ये देखिए जस्ट बॉईल करना है आपको, क्योंकि सब कुछ पका हुआ है, मसाला भी पका हुआ है, गट्टे भी पके हुए हैं। तो ये देखिए कि हमारी ये राजस्थान की फेमस गट्टे की सब्जी बनकर रेडी हो गई है। तो आप इसे बढ़िया रोटी के साथ, पराठे के साथ, किसी के साथ भी आप सर्व कर सकते हैं। सो अगर आपको मेरी ये बेसन की गट्टे की सब्जी पसंद आई हो तो please like and share my video and don't forget to subscribe my channel. Thank you, bye bye.